Hi guys, welcome. This is your Sameer Kohli sir with another lecture of the topic called lines and angles. Lines and angles का ये जो क्वेश्चन आपके सामने इतना बड़ा सा दिख रहा है, अगर ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो बिना हेल्प के, देन यू डिजर्व। आपकी इस समय की फॉर्म ये बोलती है कि आप science ले लो, आप science लेकर इंजीनियरिंग करो और बहुत अच्छा कर सकते हो इस समय की फॉर्म। मैं ये नहीं कह रहा कि जो नहीं कर पाएगा वो science ना ले, वो science डेफिनेटली ले, बट फिलहाल की एक हर बंदे की फॉर्म होती है कि उसका अभी का लेवल क्या है। एज अ teacher मैं सॉल्व तो करा सकता हूं, बट ये अपने आप में एक चैलेंजिंग क्वेश्चन है समझाने में। समझाने में नानी याद आ जाएगी इस क्वेश्चन में। ध्यान से देखना, in the given figure angle Q is greater than angle R. तो हमारे को गिवन क्या है? गिवन ये है कि angle Q is greater than angle R. पहली चीज, M is a point on QR, M is a point on QR such that PM is bisector of QPR. Bisector का मतलब समझना, बाइसेक्टर का मतलब होता है आधा आधा। बात समझो, मैंने लिखा एंगल ए बी सी और मैंने यहां पर एक लाइन लिख दी कि ये B D, B D bisects, B D bisects angle A B C. बेटा बाइसेक्ट्स बहुत बड़ा वर्ड होता है, बी डी मतलब इसका मतलब ये वाला angle, angle A B D is equals to angle D B C. ये ध्यान दे लीजिएगा। एक तो ये वाली चीज है कि ये वाला एंगल इसके बराबर होगा, पहली चीज। दूसरी चीज जो है वो मैं अभी आपको बताता हूं। सपोज कहीं पे एक एंगल लिखा हुआ ही है पी क्यू आर और ये एक एंगल है एस, कोई बाइसेक्टर बाइसेक्टर नहीं दे रखा। मैंने कहा एंगल पी क्यू एस को लिख के दिखाओ, और हम कैसे लिख सकते हैं। पी क्यू एस को ऐसे लिखो कि एंगल पी क्यू एस ना लिखना पड़े, एंगल पी क्यू एस को ऐसे लिखो कि एंगल पी क्यू एस ना लिखना पड़े। मैंने कहा नहीं, चलो तुम्हारा क्लासरूम है, सपोज तुम्हारे क्लासरूम में ऑब्वियसली बॉयज भी होते हैं और गर्ल्स भी होते हैं। देखो शुरुआत हुई टॉपिक कहां से और मैं कहां पहुंच गया, अभी तक मैंने वो क्वेश्चन कराना शुरू भी नहीं करा है। तो मैंने बताओ, मैंने कहा बताओ how many number of girls बताओ without counting the number of girls. ऐसे ऐसे करके ग-, लड़कियों को गिने बगैर बताओ टोटल क्लास में लड़कियां कितने हैं। तो क्लास बोलेगी टोटल क्लास students में से माइनस कर दो नंबर ऑफ बॉयज, तो आपका आ जाएगा नंबर ऑफ गर्ल्स। बेटा ये maths की ट्रिक्स होती हैं जो प्रेजेंटेशन आपने सीखनी है। वैसे ही एंगल पी क्यू एस को अगर लिखना होगा तो एक प्यारा बच्चा बोलेगा सर ये पूरा एंगल में से ये वाला एंगल माइनस कर दो, पूरा एंगल जो है वो है angle P Q R minus angle R Q S. अगर ये समझ आया है तभी वो क्वेश्चन हम समझा पाएंगे, नहीं तो बाबा गड़बड़ हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या बोल रखा है, PM is the bisector of QPR, QPR का बाइसेक्टर है। सॉल्यूशन में PM bisects angle QPR, this implies angle QPM is equals to angle MPR. Angle QPM is equals to angle MPR. ये वाला QPM is equals to MPR, ये ध्यान से देख लेना। ये 1 2 3 अगर ऐसा है तो 1 2 3 की भाषा में भी मैं आपको समझा सकता हूं कि एंगल 1 प्लस एंगल 2 बराबर हो जाएगा एंगल 3। सबसे पहली चीज ये, if the perpendicular from P on QR, P से एक परपेंडिकुलर आ रहा है, मीट्स एट एन, चलो जी ये भी दे रखा है कि PN is perpendicular to QR। उसके बाद वो बोलता है show that angle MPN, angle MPN जो है वो ये पिद्दा सा जिसने सारा कलेश मचाया हुआ है, angle MPN is equals to half of angle Q minus angle R. Angle MPN is equals to half of angle Q minus angle R. ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है मेरे यार, एज अ teacher मेरे लिए बड़ा चैलेंज है। तो मैंने सबसे पहले ये राइट ट्रायंगल लिया छोटे वाला, अगर क्लास सात है तो इस छोटे वाले राइट एंगल ट्रायंगल को हम क्या बोलेंगे, क्लास बोलेगी सॉल्यूशन में इन ट्रायंगल, अगर क्लास सात है तो PNQ, in triangle PNQ angle Q plus angle N plus angle QPN is equals to 180 degree. बेटा पहले ये कॉन्सेंट्रेट करके देख लो, मैं हट जाता हूं, तीनों एंगल्स को देख लो, angle Q plus angle N plus angle QPN is equals to 180 degree, angle sum property of triangle. इतने में एक तेज बच्चा बोलेगा सर एंगल एन की जगह हम एंगल एन की जगह angle Q plus 90 plus angle QPN is equals to 180 because PN is perpendicular to QR। ये चीज सर गिवन है, क्योंकि परपेंडिकुलर दे रखा है तो वो 90 डिग्री का एक एंगल हमें दे रखा है। तो क्लास बोलेगी angle Q is plus angle QPN is equals to 180 minus 90, angle Q बराबर हो जाएगा 90, 180 में से 90 जाएगा, बचेगा 90। यहाँ पर एंगल QPN प्लस हो रहा है, वहां पर एंगल QPN माइनस हो जाएगा, मगर यहाँ पर ये स्टार स्टेप नहीं है। एंगल Q बराबर हो जाएगा 90 माइनस एंगल QPN को मैं QPN नहीं लिखना चाहता, QPN को QPN की जगह कुछ और लिखवा दो यार, मजा आ जाएगा। कुछ भी और लिखवा दो तो मजा आ जाएगा। इस क्वेश्चन में बस दो ही ट्रिक है। तो बच्चा बोलेगा QPN को अगर कुछ और लिखना है तो ये लिख सकते हो, दिस बड़े वाला माइनस दिस वाला। तो बड़े वाला is QPM, angle QPM minus ये जो ये वाला है ये हो जाएगा angle MPN, angle MPN। मेरी राइटिंग थोड़ी खराब आ रही है, कॉम्प्रोमाइज राइटिंग में मत करना, माइनस एंगल MPN। साफ देख लो, एंगल Q बराबर हो जाएगा 90 माइनस एंगल QPM और minus into minus plus angle MPN। ये सब करके मैं एंगल Q तक आ गया। पहले आप यहां तक आओ फिर आगे बढ़ना, पहले आप यहां तक आओ फिर आगे बढ़ना। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, पहले आप यहां तक एक बार लिखो। अब हमने एंगल Q से पंगे लिए हैं अभी तक, इतने एफर्ट्स लगा के हमारे पास एंगल Q यहां तक आया है। बेटा अगर कहीं दिक्कत हो तो पहले रिवाइंड कर लेना, क्योंकि इसमें कुछ नहीं है, बस यही करना है। अब सर आप क्या कर रहे हो? मैंने कहा देखो मैं एक और ट्राइंगल को येलो येलो कर रहा हूँ। कौन सा ट्राइंगल है? ये वाला, खुद देख लो, वो भी राइट ट्राइंगल है जिसको मैं येलो येलो कर रहा हूँ। मैंने पीछे नहीं, नेक्स्ट पेज पे नहीं जाना चाहता, नेक्स्ट पेज पे जाऊंगा तो आपको थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगी समझने में। यहाँ पर मैंने एंगल Q तक ले आया हूं। अगर क्लास साथ है सिमिलरली सेम मेथड से, अगर क्लास देखेगी सेम मेथड से हम बात कर रहे हैं सॉल्यूशन में, similarly in triangle PNR, PNR को आराम से देख लो, angle N plus angle R plus angle NPR is equals to 180 degree. Similarly लिखा है तो सेम मेथड्स यूज करें हैं पहले वाले, बट अगर किसी को डाउट हो तो angle sum property of triangle लिख देना, angle sum property of triangle लिख देना। क्लास बोलेगी एंगल एन की जगह, एंगल एन की जगह मास्टर जी हम लिखेंगे 90। मैंने कहा बिल्कुल लिखो, यही आपसे चाहिए मुझे, 90 degree because PN is perpendicular to QR, PN is perpendicular to QR plus angle R plus angle NPR is equals to 180। Angle R बराबर हो जाएगा 180 minus 90 minus angle NPR। NPR से अभी हम पंगे ले लेंगे। एंगल आर बराबर हो जाएगा 90 minus angle angle N P R. Angle angle की तरह लगना चाहिए, माइनस एंगल एनपीआर। अगर क्लास साथ है तो ये हमारा एंगल एनपीआर हो गया। चाहो तो मुझे पॉज कर दो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एनपीआर है क्या? मैंने कहा ये एनपीआर को हम क्या लिख सकते हैं? एक प्यारा सा बच्चा बोलेगा सर एनपीआर को आप लिख सकते हो एंगल टू प्लस एंगल थ्री। मैंने कहा बिल्कुल सही बोल रहा है, एंगल टू प्लस एंगल थ्री। मैंने बोला angle R is equal to 90 minus NPR को लिख दे। बच्चे ने कहा सर एंगल टू प्लस एंगल थ्री लिख देता हूँ। मैंने कहा एंगल टू को क्या लिख सकता है? तो बच्चे ने बोला एंगल टू की जगह लिख दिया angle M P N plus angle M P R. ये स्टेप पहले देख लेना, ये स्टेप समझ आ गया तो बल्ले बल्ले हो जाएगी। तो एंगल आर बराबर हो जाएगा 90 minus angle M P N, angle M P N ये माइनस इंटू प्लस, ये भी हो जाएगा minus angle M P R, minus angle M P R. दोनों प्लस हो रहे थे, दोनों जाके माइनस हो गए। क्लास एक मिनट रुकना, मैंने अभी थोड़ी सी चालाकी करनी है, पहले यहाँ तक कर लो फिर आगे बढ़ेंगे। अगर यहाँ तक कर लिया है तो मैंने कहा यार मैं एम पी आर की जगह कुछ और लिखना चाहता हूँ, मैं एम पी आर की जगह कुछ और लिखना चाहता हूँ। तो बच्चा बोलेगा एम पी आर की जगह आप लिख सकते हो क्यू पी एम, एम पी आर की जगह आप लिख सकते हो एंगल क्यू पी एम। तो यहाँ वाले एंगल एम पी आर की जगह मैंने लिखा एंगल क्यू पी एम, इसको माना इक्वेशन टू। मेरे पास एंगल क्यू की वैल्यू भी आ गई, मेरे पास माता रानी की कृपा से एंगल आर की भी वैल्यू आ गई। अगर आपको लग रहा है कि एक स्टेप में एक बार देखकर ये क्वेश्चन समझ आ जाएगा तो ये आपकी आपकी गलतफहमी हो सकती है, मेरी ये गलतफहमी नहीं है। आंसर में चाहिए angle Q minus angle R, क्योंकि angle Q minus angle R चाहिए। एंगल क्यू भी मेरे पास है, एंगल आर भी मेरे पास है। मैं लिखूंगा इक्वेशन वन माइनस इक्वेशन टू, इक्वेशन वन माइनस इक्वेशन टू। अगर क्लास सात है तो इक्वेशन वन जो है angle Q minus angle R is equals to angle Q वाली इक्वेशन माइनस एंगल आर वाली इक्वेशन। एंगल क्यू वाली इक्वेशन है 90 minus angle Q P M plus angle M P N minus में एंगल आर वाली है 90 minus angle M P N minus angle Q P M minus angle Q P M. अगर क्लास सात है तो angle Q minus angle R is equals to 90 minus angle Q P M plus angle M P N minus 90 plus angle M P N plus angle Q P M. Plus क्यों? Minus into plus is minus, minus into minus is plus और minus into minus is plus. एक बहुत प्यारा बच्चा बोलेगा 90 से 90 बाय बाय हो गया, 90 से 90 बाय बाय हो गया, ये माइनस क्यू पी एम है, ये प्लस क्यू पी एम है, तो ये माइनस से ये प्लस वाला कैंसिल हो गया, angle Q minus angle R is equals to M P N plus M P N. कोई भी चीज़ दो बार लिखी हो तो दो बार एंगल एम पी एन, तो क्लास बोलेगी angle M P N is equals to angle Q minus angle R के आगे लगा दो ब्रैकेट और यहाँ पर हाफ का साइन लगा दो। किसका साइन लगा दो? हाफ का। अगर क्लास साथ है, half of angle Q minus angle R is equals to angle M P N. मैंने बहुत जान लगाई है इस क्वेश्चन को समझाने में। अगर ये वीडियो यहाँ तक देखते हो तो इस क्वेश्चन को तीन बार से कम मत करना। तीन बार से कम करोगे तो तुम्हारा भी नुकसान है, मेरा भी नुकसान है, तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा, मेरे एफर्ट्स बेकार जाएंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट है इसको तीन बार करो, और अगर ये क्वेश्चन अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों से भी चैलेंज करो कि भाई ये क्वेश्चन करके दिखा। वो चैलेंज में ये नहीं होता हमें किसी को नी-, नीचे दिखाना है, तुम चैलेंज करोगे तो वो चैलेंज करेगा, चैलेंज चैलेंज में दो अच्छा एक हेल्दी कंपटीशन हो जाएगा, विच इज नेवर बैड। फिलहाल के लिए your Sameersir is saying you good bye, God bless all and subscribe to Pusa online channel. ये बात मैं एंड में बोलता हूं, अगर आपका फायदा हुआ है तो।